आपको कहां पर private medical college मिल सकते हैं, यानि कि जिसी student के 500 marks हैं, 450 marks हैं, 400 हैं, 300 हैं, 200 हैं, 100 हैं, और वो private medical college में admission लेना चाते हैं, क्योंकि government की कटोप तो मैं already predict कर चुका हूँ, उस range में वो student नहीं आ रहे हैं, तो उनके लिए private medical college की कहां कहां possibility है, कितने marks पर आपको private medical college मिल जाएग इस वीडियो में हम सर्चा करेंगे, round wise मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन से state में, आपको कौन से round में medical college मिल सकती है, कितनी score पर वो college मिल सकती है, उससे पहले मैं आपको एक ruling बता देता हूँ, इंडिया में rule यह है कि जो candidates जिस state की domicile रखता है, उस state के government और private medical college में admission ले सक ले सकता है, लेकिन state quota के लिए जो candidate, जिस state की domicile रखता है, उस state के government medical college और private medical college में admission ले सकता है, यह rule है भी domicile का, अब कुछ state ऐसे हैं, जो अपनी state में दूसरे state के candidate को private medical college में allow करते हैं, government में तो कोई allow करता नहीं है, किसी भी state में दूसरे state का candidate 85% के लिए कोई admission नहीं ले स जदर state candidate को allow करते हैं, जिने open quota कहा जाता है, जैसे करनाटका, केरिला, तमिलनाडू, आंधरा, चतिशगर, तेरपुरा, उत्राखंड, हिमाचल परदेश, यह सारे open state हैं, लेकिन कुछ ऐसे state हैं, जो अपने state के अलावा, दूसरे state के अलावा, दूसरे state के अलावा, दूसर सारे states हैं, जो दूसरे state के कंडिडेट को allow नहीं करते हैं, उन्हें close state कहा जाता है, तो आज मैं इस वीडियो में उन states की cutoff के बारे में बताऊंगा, जो open state हैं, यानि की जिन candidates के marks government की जो level है, उस पर नहीं आ रहे हैं, उनमें उनका admission नहीं हो रहा है, government medical college में, जिनके 500, 400, 450, 300, 350, 200, 250, 100, 150, इस परकार से score आ रहा है उनका, तो उनको कहां कहां पर private medical college की possibility है, कौन से round में उनको college मिल सकता है, इस वीशे पर हम सर्चा करेंगे, तो सबसे पहले देख ले बारे में, जिनकी cutoff क्या रह सकती है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं केरिला स्टेट के बारे में, केरिला स्टेट इस साल की सबसे कम फीश वाला college माना जाता है, यानि की 7,000,000 से इसकी fees start होती है, 7,000,000 से इसकी fees start होती है केरिला स्टेट की, अगर इसकी round wise cutoff की बात करें तो 1st round में 550 कटोफ रह सकती है, 2nd round में 525 कटोफ रह सकती है, और last round में 450 कटोफ रह सकती है के रिलाइस डेट की, क्योंकि इसकी फीज आज की डेट में सबसे कम है, हलाग कि ये 7,00,00 रुपे की जो फीज है, ये ट्यूसन फीज ही है, ये भी कम नहीं है और इस पर अधर एक्सपेंस लगा के ये 10,00,00 पढ़ जाता है, लेकिन अगर compare करें तो 10,00,00 से डाउन और कोई कोई कोलेज की फीज नहीं है यहाँ पर, तो सबसे कम फीज वाला स्टेट यही है के रिलाइस स्टेट, जिसकी cut-off 450 last round तक जा सकती है, अब इसके बात करें हम करनाट का स्टेट की, यह भी एक popular स्टेट है, यहाँ पर भी यहाँ के private medical college में जो नोर्थ इस्ट के स्टुडेंट हैं, वो काफी जाते हैं, जो हरियाना, राजस्तान, यूपी, बिहार, इस तरफ के स्टुडेंट यहाँ पर काफी admission लेते हैं, और इसके अगर round wise cut-off की बात करें तो 490, 480, 420, यानि कि first round में 490 cut-off जा सकती है, शुरी, यहाँ पर 490 cut-off जा सकती है, first round में, second round में 480 जा सकती है, और last round में 420 cut-off जा सकती है, करनाट का state के लिए ये करनाट का state के लिए इतनी कटोप जा सकती है first round second round और last round में अब बात करें हम 36 गड़ी state की ये भी एक popular state है ये भी कम फीस के लिए जाना जाता है ये 36 गड़ी state तो 520 first round में कटोप रह सकती है 450 second round में रह सकती है और 400 last round में रह सकती है तो ये हिंदी बासी स्टेट है इसकी वज़ए से करनाटका और केरिला की बजाय लोग ज़्यादा इसे पसंद करते हैं और फीस भी इनी के लेवल की फीस है इसलिए इसी कटोप इतनी जाती है लेकिन लास्ट राउंड में इसकी कटोप काफी कम चली जाती है मोप अप राउ कटोफ है यह जा सकती है यह जो कटोफ 540 है यह 440 कटोफ है यह मैंने गलती से 540 लिग दिया है यह 440 कटोफ सेकंड राउंड में जा सकती है तिरपुरा स्टेट के लिए इसके बाद तू फोर्टी सेकिन् रॉञ्ड की रह सकती है और लास्ट टू हन्रेड तक यहां पर एडिमिमिसम निल जाता है हर्याना इस्टेट में अब बात करें हम हर्यानी स्टेट के बाद में उत्रप्रदेश की उत्रप्रदेश के बारे में यहां काफी सारे colleges हैं cut-off सबसी down रहती है यनि कि इंडिया का यही एक ऐसा state है जिसके अंदर सबसे कम cut-off रहती है first round की बात करें तो hundred marks per college मिल जाता है लेकिन इसकी खासेत यह है कि second round और mop up round में इसकी cut off बढ़ जाती है second round में 250 रह सकती है और last round में 300 रहती है यहाँ minority के college भी है minority के college काफी कम marks पर cut off रहती है इनकी minority के college की वैसे भी UP state में अभी fees पर काफी control हो चुका है फिर भी कुछे college में hidden fees तो रहती ही है और इसकी जो fees है वो 15 लाक रुपे तक पढ़ जाती है बिहार state की बात करें तो इसकी भी काफी fees है बिहार state की first round में 200 तक seat मिल जाएगी second round में 170 तक मिलने की chances है और 150 तक last round में मिलने की chances है यह जो दोनों open state है इनमें सभी C2 पर other state के candidate eligible है यनि की private की सभी C2 पर other state candidate यहां पर eligible है बात करें हिमाचल प्रदेश की तो यहां मैर्सी मार्केंडेश वर एक private college है शोलन में first round की कटोब इसकी 300 रह सकती है second round की 265 और last round की 250 कटोब रह सकते है हिमाचल प्रदेश की उत्रा खंड की बात करें तो उत्रा खंड में फीस काफी ज़्यादा है लेकिन यहां एक नया college है गोतमबुद नया college है इसकी जो cutoff है वो last cutoff काफी down जाती है 250 first round में second round में 160 जा सकते है और last round में 150 cutoff जा सकती है नया college है बाकी जोली grant जो है यह high rank पे थोड़ी सी ज्यादा rank पे जाता है फीस ज्यादा है जारखंड में अगर बात करें तो एक private medical college है और एक डिम्डी उनिवर्सिटी है टाटा तो इसकी अगर private medical college की बात करें तो private medical college में 300 पर यहां पर first round में 245 पर second round में और 200 पर last round में seat मिल सकती है यहने की mopop round में seat मिल सकती है जहारखंट state में अब बात करें next state Tamil लाड़ू south का state है और यहां पर first round में 420 कटोब रह सकती है 450 कटोप रह सकती है, second में 280 रह सकती है और last round में 200 तक कटोप चली जाती है यहाँ पर Tamil Nadu state में, West Bengal में fees काफी ज़्यादा है इसलिए first round में 110, second round में 130 थोड़ी कटोप ज़्यादा चली जाती है और last round में 125 कटोप रह सकती है यहाँ पर, राजस्तान में second round से अलाव होते हैं, candidate 100 marks पर कुलेज मिल जाती है 100 marks पर कुलेज तो मिल जाती है, लेकिन fees काफी ज़्यादा होती है यहाँ, other state candidate के लिए भी fees काफी ज़्यादा होती है सीटे last round तक इस state में बची रहती है इसके बाद में बात करें हम आंदरे state की तो आंदरा में first round की cut off रह सकती है 440 second round की रह सकती है, 350 last round की cut off रह सकती है तेलंगाना state की आंदरा से ज़्यादा cut off जाती है 475 first round, 422 और 300 अगर माने हम तो last round की cut off यहाँ जा सकती है तेलंगाना state में पॉंडिचेरी की बात करें तो first round काफी high जाता है 500 पर जा सकती है, second round 150 पर और 100 पर last round की cut off जा सकती है पॉंडिचेरी की भी fees काफी ज्यादा है तो हमने यहाँ देखा कि जिस state की जितनी ज्यादा fees है cut off उतनी ही कम जाती है, कम fees वाले state की cut off ज्यादा जाती है यहाँ पर यही यहाँ पर यह system है अब बात करें dimmed university की तो dimmed university में fees के according score cut off रहती है यानि कि अगर जिस college की fees कम है तो उस score काफी score पर वो cut off रहती है इसकी और जो fees ज्यादा है जिनकी जैसे किसी की 25 लाक्स भी है तो qualifying marks पर भी वो college मिल जाती है dimmed university तो dimmed university की college wise fees है और वो fees के according ही cut off इसमें decide होती है कि कितनी ज्यादा फीस है यानि कि इसमें 10 लाक्स से start होती है 10 लाक्स fees symbiosis की है जो women college है 10 लाक्स से start होती है वो fees और 25 लाक्स फीस सबसे ज्यादा फीस है जो कि रामचंद्रा की है इसके लावा पुने की है DR, DOI, PARTIL की तो इनकी फीस काफी ज्यादा है 25 लाक्स तक maximum फीस है dimmed university की तो ये मैंने आपको बताई है cut off जो open state की है private medical college की है next video मैं आपको semi government medical college के बारे में लेकर क्या होंगा कौन से state में कौन सी semi medical college है किस state में है कितने उसकी category wise cut off रह सकते तो उसके बारे में बात करेंगे अब मैं आपको बता दूं कि अगर आप counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं जैसे open state हो गया state का या फिर ओल इंडिया कोटा हो गया तो इसके बारे में